Good morning all of you. जैसे हम लोग पिछला चैप्टर पढ़ चुके थे, क्लास फोर का थ्री चैप्टर समाप्त हो गया था। अब हम लोग चौथा चैप्टर पढ़ेंगे The Squirrel, यानी कि The Squirrel यानी गिलहरी के बारे में हम इसमें जानेंगे। तो Harshita and Yash were sister and brothers. Harshita और यश जो है ये भाई और बहनें थे। Harshita was nine year old and Yash was three year old. Harshita जो थी नौ वर्ष की थी और यश जो था थ्री वर्ष का था। Harshita was reading in class four. Harshita जो है क्लास फोर में पढ़ती है, लेकिन Yash was not school going boys. लेकिन यश जो था वो काफ़ी छोटा था, इसलिए वो स्कूल नहीं जा रहा था। They lived in a small house. वे लोग एक छोटे घर में रहते थे। There was a garden behind the house. उन लोग का उसके घर के पीछे एक बगीचा था। It was very beautiful. वो बहुत सुंदर था। There there were trees of coconut, mango, guava, pomegranate and papaya. उस गार्डन में, उस बगीचे में ये फल के वृक्ष थे, ये नारियल का पेड़ थे, आम का पेड़ थे, गुआवा यानी अमरूद का पेड़ थे, अनार का पेड़ था और पपीता का पेड़ था। There were some beds of flower. कुछ फूल के बेड थी, बिस्तरे थी, मतलब उसी थी में जो गार्डन होता है ना, फूल के बिस्तर टाइप के वो लोग बोए हुए थे गार्डन में। There was a tulsi plant at the gate of the garden. इसके बाद जो गार्डन है, जो बगीचा के जो गेट है, गेट के पास में एक तुलसी का पौधा था। गेट के पास में एक तुलसी का पौधा था। This garden was home of a squirrel. और उस गार्डन में जो है स्क्वायरल यानी कि गिलहरी का घर था। इसी गार्डन में गिलहरी का घर था। One day Harshita and Yash were playing in the garden. एक दिन एक दिन हर्षिता और यश जो है खेलने के लिए बगीचे बगीचे में जा रहे थे। Yash saw a squirrel. यश जो है उसका भाई हर्षिता का, उसने एक गिलहरी को देखा। He asked sister, वो अपने बहन से पूछा, What is this, यह क्या है? What is this, यह क्या है? तो It is a squirrel. उसकी बहन बताती है कि It is squirrel, यह एक गिलहरी है। रिप्लाइड हर्षिता, यानी हर्षिता जवाब देती है कि यह एक गिलहरी है। The squirrel is very beautiful. बोला कि गिलहरी बहुत सुंदर है। There are stripes on its body. कह रहे कि इसके शरीर पर धारियाँ हैं, धारियाँ जैसे बना था ना, धारियाँ हैं। सेड यश, यश ने कहा। हर्षिता सेड, हर्षिता ने कहा, There is a story related to it. कह रहे कि ये जो धारियाँ हैं ना, इसके बहन हर्षिता कह रही है कि जो इस गिलहरी के ऊपर ये जो धारियाँ हैं, ये एक कहानी से रिलेटेड है, एक कहानी संबंध है, है ना।
तो उसका भाई वा उसका भाई पूछता है what is the story Yash ask यानी यश पूछता है what is story कहानी क्या है इसके पीछे? तो बताती है Lord Ram was building a bridge to cross the sea. कह रही है उसकी बहन हर्षिता यश से कि एक बार स्वामी राम जो हैं वो समुद्र को पार करने के लिए एक पुल बना रहे थे। Ram had an army of monkeys and bears. Ram ji के पास जो सेना थी वो बंदरी सेना और भालुओं की सेना थी ना। They were working day and night. वे लोग दिन और रात काम करते थे, ये ब्रिज बनाने में, पुल बनाने में काम करते थे। They squirrel also went there to help them. Squirrel जो थी वो भी उनके मदद करने के लिए गई, वो भी उनके मदद कर रही थी। कैसे मदद कर रही थी? तो it carried small pieces of sand in its mouth and dropped them into the sea. क्या करती थी वो छोटी गिलहरी जो थी अपने छोटे मुंह से से पीसेस ऑफ सैंड यानी कि बालू के कुछ कण को अपने मुंह में दबा कर ले जाकर और उस पुल पर वो रखती थी। Lord Ram was this little him. और ये जो स्वामी राम जो थे, जब इन्होंने इस छोटी जंतु को देखा ना, Lord Ram was this this little creature, इस छोटे जीव को जब देखे राम जी तो he become very glad to see it. तो वो बहुत खुश हुए, बहुत प्रसन्न हुए इसे देखकर। He called the squirrel near him. उसने उसे पुकारे और गिलहर गिलहरी को उसके उसके पास गए, गिलहरी के वो पास में गए Ram ji. He lifted the squirrel in one hand and touch it with his fingers. इसके बाद क्या किए राम जी, उसको उठाए, उठाने के बाद एक हाथ में रखे और एक हाथ से ऐसे उसके ऊपर टच किए, उसके टच किए। From that day there are stripes on its body. उसी समय से गिलहरी के ऊपर ये धारियाँ बन गई, उनके हाथ का ये छाप बन गया। ट्रिप्स मतलब उसके शरीर पे एक धारियाँ बन गई। These stripes are the symbol of affection. ये क्या था, एक धारियाँ जो थी, ये ये जो था उसकी धारियाँ जो ये स्नेह का जो इसका जो है स्नेह का धारिया था, ये जो उसके शरीर पर बन गया था ना, तो <coughs> this stripes are the symbol of affection, यानी कि ये जो धारिया थी वो स्नेह का एक प्रतीक बन गया उसके शरीर पर। सैड हर्षिता, हर्षिता ये सब बात यश को बताई कि यही इसके पीछे कहानी है, इसके शरीर पर जो धारियाँ दिख रहा है। Later on it become the most interesting work for brother and sisters to watch this squirrel. इसके बाद कह रहे कि बाद में भाई और भाई और बहने के लिए यह सबसे दिलचस्प काम बन गया। ये जो बात हुआ बाद में ये दोनों भाई और बहनों के लिए सबसे ये दिलचस्प बात बन गया गिलहरी के बारे में। जो ये देखा गिलहरी के बारे में लोग दोनों भाई बहन ने देखे देखे जो ये इनके लिए एक इंटरेस्टिंग चीज़ बन गया। The squirrel was running from one branch to another branch. Squirrel जो गिलहरी थी वो एक डाली से दूसरे डाली पर रनिंग कर रही थी, दौड़ रही थी। It was searching something, शायद वो कुछ खोज रही थी, वो खोज कुछ खोज रही थी। Yash asked what is it's searching sister. तो यश पूछता अपने बहन से कि ये क्या सर्च कर रही है, बहन से पूछ रहा है कि ये क्या खोज रही है। It is searching the fruit which it was eating last day. कह रही है ना कि उसके बहन बता रही है कि ये उस फल को खोज रही है जो वो अगले दिन खाई थी, यानी जो लास्ट दिन जो खाई थी ना उसी फल को ये खोज रही है कि वो फल कहाँ है। Why is it searching that food, करके वो फल क्यों खोज रही है। There are a lot of fruits on the tree, करिए इस पेड़ पर तो बहुत सारे फल लगे हुए हैं, तो उसी फल को ये क्यों क्यों खोज रही है जो लास्ट जो जो लास्ट दिन खाई थी। तो वो बताती है Harshita, generally it's finishes one fruit after that it bite another fruit. कर रही है कि जनरली जो है इस समय पाया कि इनका गुण है कि जब तक एक फल उसका ख़त्म नहीं हो पाता है तब तक ये दूसरा फल को नहीं खाती है, नहीं कुछ बर्बाद करती है। जो खाई है उसी में खाएगी, फिर वो ख़त्म हो जाएगा तभी दूसरे फल को ये खाती है। It does not waste them, इसे ये बर्बाद नहीं करती है कि जैसे मान लो एक फल खा लिया और थोड़ा सा खा कर उसको छोड़ दिया फिर दूसरा फल में लगे, ऐसा नहीं सब नहीं करती है, है ना। Today I saw it's carry some seeds in its mouth, करे कि आज हमने देखा कि कुछ बीजें अपने मुंह में रह कर जा रही थी, ढो रही थी। कुछ जो बीज था, सीड्स था, कुछ बीज जो था वो मुंह में रह कर जा रही थी, आज उसने देखा था। डज it store them, क्या इसे ये स्टोर करेगी, इकट्ठा करेगी? तो उसके बाद बोलती है no it does not store food, करे नहीं इसे ये इकट्ठा नहीं करेगी, इस भोजन को वो इकट्ठा नहीं करेगी। It carries food for its baby, यह जो फूड अपने जो मुंह में दबा कर ले जा रही है ये अपने बच्चे के लिए ले जा रही है। बेबी मतलब बच्चे, गिलहरी अपने बच्चे के लिए ये फूड ले जा रही है, ढो रही है। After some days they saw a baby squirrel moving behind mother squirrel, कह रहे कि कुछ दिन के बाद वे देखे कि एक गिलहरी जो है अपने बच्चे के, गिलहरी जो है, गिलहरी के बच्चे उसके अपने माँ यानी मदर गिलहरी, जो मदर गिलहरी थी उसके पीछे पीछे उसके बच्चे घूम रहे थे।
Harshita and Yash become happy to find a new guest in their garden. Harshita और यश खुश हो गए एक नया गेस्ट पाकर, यानी एक नया अतिथि के रूप में पाकर, अपने बगीचे में एक नया अतिथि के रूप में पाकर हर्षिता और यश जो है बहुत खुश हुए। Suddenly suddenly the baby squirrel fell on the ground while jumping from one branch to another branch. कह रहे हैं कि सडनली यानी अचानक बेबी स्क्वायरल यानी छोटा बच्चा जो गिलहरी का जो गिलहरी का बच्चा है वो फेल ऑन the ground, वो क्या हुआ कि ग्राउंड में यानी कि जो बगीचा है वो बगीचे में गिर गया, क्योंकि एक शाखा से दूसरे शाखा पर, एक डाली से दूसरे डाली पर जंप कर रहा था, उसके उसी के चलते क्या हुआ कि वो अचानक नीचे गिर पड़ा गिलहरी का बच्चा। The baby squirrel was unconscious. The baby जो गिलहरी का जो बच्चा था वो क्या हो गया, अनकॉन्शियस हो गया, यानी बेहोश हो गया था, बेहोश हो गया था, बेहोश हो गया था। Mother squirrel was watching its sadly. अब क्या जो उसकी थी, जो गिलहरी का जो माँ जो थी वो क्या करी है कि उसको अफसोस की बात हो गई है, अफसोस कर रही है, वो देख रही है ऊपर से देख रही थी और अफसोस कर रही थी। कौन? गिलहरी के माँ जो थी। बच्चा नीचे गिर गया था उसका। Harshita brought a glass of water and poured it on the baby squirrel's mouth. इसके बाद क्या करती हैं हर्षिता जो है जाती है, जाने के बाद एक गिलास पानी लाती हैं। अब पानी लाकर उसके मुंह पर कुछ बूंदे ऐसे ऐसे डाल रही है स्क्वायरल्स माउथ, यानी कि जो बच्चा गिरे हुई थी, थी गिलहरी के बच्चे के मुंह में यह हर्षिता पानी डालती है। डालने के बाद after sometimes it move it tail. इसके बाद कुछ समय के बाद जो है वो गिलहरी का बच्चा क्या होता है, मूव करने लगता है, उसका पूंछ अपना जो है ऐसे ऐसे पूंछ को मूव करने लगता है। It got its sense and ran to its mother. इसके बाद कुछ देर के बाद वो अनुभव करता है, सेंस करता है, दिमाग काम करना चालू कर देता है। इसके बाद अपने माँ के पास दौड़कर चला जाता है बच्चा। इसका both Harshita and Yash become very happy. इसके बाद हर्षिता और यश बहुत खुश हुए कि उसका बच्चा बच गया। किसका बच्चा? गिलहरी का बच्चा बच गया। तो इस तरह हम इस पाठ में स्क्वायरल यानी गिलहरी के बारे में हम लोगों ने इस कहानी को जान लिए हैं। इसको अच्छा से और सुन ले, ले दोबारा इसको वीडियो को सुन लेने की ज़रूरत है, क्योंकि हम क्वेश्चन आंसर करवाएंगे तो मौखिक ही करवाएंगे, जिसमें आप लोगों का बहुत हेल्प होगा। तो इसमें हम देख लेते हैं कि जो नया वर्ड है इसी में कवर कर लेते हैं। जैसे दिया है स्ट्रिप्स मतलब क्या होता है, लाइन। लाइन जानते हो ना, जो गिलहरी के ऊपर बना हुआ था उसे लाइन बोलते हैं। इसके बाद ड्रॉपेड यानी it's something fall. ड्रॉपेड मतलब कुछ चीज़ जो गिरता है उसको ड्रॉपेड बोलते हैं, जैसे पानी का ड्रॉप, एक ड्रॉप दो ड्रॉप, तो इस तरह जो गिरता है उसे हम ड्रॉपेड बोलेंगे।
ड्रॉपेड बोलेंगे। इसके बाद वेस्ट, वेस्ट मतलब जो बर्बाद हो जाता है, use in a careless way, जो हमें यूज के लायक नहीं है उसे हम वेस्ट बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद अनकॉन्शियस यानी कि not conscious, unconscious मतलब बेहोश, यानी कि not conscious मतलब जो होश में नहीं, कॉन्शियस मतलब होश, not conscious यानी कि जो होश में नहीं है, अर्थात बेहोश यानी अनकॉन्शियस। प्योर्ड, पोर्ड मतलब होता है made a liquid flow. Poured मतलब होता है कि लिक्विड यानी कि पानी से बना हुआ एक बूंद जो बहते हैं, जैसे पानी के कैसे करते हैं तो एक एक बूंद गिरता है, तो उसी तरह लिक्विड के बना हुआ एगो फ्लो होता है, उसे हम पोर्ड बोलते हैं। हो गया। अब अगले वीडियो में ये इसका क्वेश्चन आंसर पूरा हम मौखिक करवा देंगे, जिसका आप कॉपी और पेन लेकर, यही कॉपी पेन लेकर आप इसका फेयर कर लीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।